हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम Modern History में आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए चलते हैं सेशन की ओर। आंग्ल मैसूर युद्ध, इस वीडियो में हम Mysore के इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, तृतीय और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध को देखेंगे। सबसे पहले हम Mysore का इतिहास पढ़ेंगे। सम्राट अशोक के अभिलेख के अनुसार Mysore का प्राचीन नाम महिसुर था। 1612 ईस्वी में Mysore में स्वतंत्र रूप से वाडियार वंश की स्थापना हुई। हालांकि इससे पहले भी वाडियार वंश शासन कर रहा था, लेकिन वह विजयनगर विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत शासन कर रहा था। वाडियार राजवंश के अभिलेखों में Mysore को महिषासुर नगर कहा गया था। वाडियार वंश के प्रमुख शासक थे चिक्का कृष्णराज। वाडियार वंश के प्रमुख शासक चिक्का कृष्णराज थे और इनके दो प्रमुख सेनापति थे, एक थे नंदराज और दूसरे थे देवराज। जब कृष्ण चिक्का कृष्णराज शासन कर रहे थे तो वास्तविक शासक नंदराज था। वास्तविक शासक कौन था? नंदराज। 1760 में चिक्का कृष्णराज की मृत्यु हो गई थी और 1760 में ही हैदर अली द्वारा सेनापति नंदराज की हत्या कर हैदर अली स्वयं Mysore का शासक बन जाता है। अब हम हैदर अली के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। हैदर अली 1761 में शासक बना था और 1782 तक Mysore का शासक हुआ था। हैदर अली का जन्म 1722 में कर्नाटक के कोलार शहर में बुडीकोटा में हुआ था। इसके पिता का नाम फतेह मोहम्मद था और इसके पिता Mysore सेना में सिपाही थे। जब हैदर अली के पिता की मृत्यु हो जाती है तो वह अपने पिता की जगह Mysore सेना में भर्ती हो जाता है। हैदर अली को डिंडीगुल में फौजदार बनाया जाता है। हैदर अली को प्रारंभ में डिंडीगुल में फौजदार बनाया जाता है। यह फ्रांसीसियों के सहयोग से वहां एक आधुनिक शस्त्रागार का निर्माण करता है। सत्रह सौ उनसठ में हैदर अली ने मराठाओं को पराजित किया था। सत्रह सौ उनसठ में हैदर अली ने मराठाओं को पराजित किया था। 1760 में चिक्का कृष्णराज की मृत्यु हो जाती है और 1760 में हैदर अली नंदराज की हत्या कर स्वयं Mysore का शासक बना था। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच हुआ था। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध का कारण क्या था? अंग्रेज और हैदर अली के बीच कर्नाटक का सीमा विवाद। कर्नाटक का सीमा विवाद अंग्रेज और हैदर अली के बीच चल रहा था, इस कारण प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था।
सत्रह सौ सड़सठ में जोसेफ स्मिथ के नेतृत्व में अंग्रेजों ने Mysore पर आक्रमण किया। प्रारंभ में हैदर अली की पराजय होती है, लेकिन बाद में हैदर अली जीत जाता है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति सत्रह सौ उनहत्तर में मद्रास की संधि द्वारा समाप्त होती है। मद्रास की संधि की प्रमुख शर्तें क्या थीं कि एक दूसरे की वह जीते हुए क्षेत्र वापस कर दिए जाएंगे, हैदर अली द्वारा अंग्रेजी बंदियों को रिहा कर दिया जाएगा और अंग्रेज हैदर अली को जुर्माना देंगे। यह मद्रास की संधि की प्रमुख शर्तें थीं और प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में अंग्रेज पराजित होते हैं। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी के बीच हुआ। इस युद्ध का प्रमुख कारण क्या था? इस युद्ध का प्रमुख कारण अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी बंदरगाह माही पर अधिकार करना था। सत्रह सौ बयासी में अंग्रेजों ने आर्कुट के नेतृत्व पर Mysore पर आक्रमण किया था और जब आक्रमण करता है तो सत्रह सौ बयासी में पेट्रोनोवा का युद्ध होता है। पेट्रोनोवा के युद्ध में हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। इस युद्ध के बाद उसके पुत्र टीपू सुल्तान ने नेतृत्व संभाला था। टीपू सुल्तान ने सत्रह सौ तिरासी में ब्रिगेडियर मैथ्यूज के नेतृत्व में अंग्रेजों को पराजित किया था। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ चौरासी में मैंगलोर की संधि से समाप्त होता है। हालांकि इस युद्ध का कोई भी परिणाम नहीं निकलता है, अर्थात इसमें पूर्णतः किसी ने जीत प्राप्त नहीं की थी। और इस युद्ध के समय गवर्नर जनरल कौन थे? Warren Hastings. इसके बाद तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है। यह युद्ध क्यों हुआ था? क्योंकि टीपू द्वारा त्रावणकोर पर आक्रमण किया गया था। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध का कारण क्या था? क्योंकि टीपू द्वारा त्रावणकोर पर आक्रमण किया गया था। इस युद्ध में मराठा, हैदराबाद के निजाम और अंग्रेजों की संयुक्त सेना Mysore के खिलाफ लड़ रही थी। इस युद्ध में टीपू की पराजय होती है और यह युद्ध सत्रह सौ बानवे में श्रीरंगपट्टनम की संधि से समाप्त हुआ था। इस युद्ध में गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ था? श्रीरंगपट्टनम की संधि से। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ था। इसका कारण टीपू द्वारा सहायक संधि स्वीकार न, न किया जाना था। टीपू ने सहायक संधि स्वीकार नहीं की थी, इस कारण चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था। इस युद्ध में टीपू का वध हो जाता है। टीपू की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे में श्रीरंगपट्टनम की आखिरी युद्ध में हो गई थी और इस युद्ध में टीपू की पराजय होती है। और इस समय गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड वेलेजली। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? लॉर्ड वेलेजली की समय में।
अब हम टीपू सुल्तान के बारे में पढ़ लेते हैं। टीपू सुल्तान सत्रह सौ बयासी से सत्रह सौ निन्यानवे तक Mysore का शासक हुआ था। सत्रह सौ बयासी में टीपू सुल्तान शासक बना था। सत्रह सौ सतासी में टीपू ने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में बादशाह की उपाधि धारण की और अपने नाम के सिक्के चलवाए थे। टीपू ने अपनी राजधानी में स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया और साथ ही जैकलिन क्लब का सदस्य बना था। टीपू को शेर ए Mysore भी कहा जाता था। शेर ए Mysore किसका अन्य नाम था? टीपू सुल्तान का। और इसने अपने राजसी धंधे पर शेर की तस्वीर लगाई थी। Thanks for watching. दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप हमारी इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ को हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।